एक तरफ जहाँ हमारे देश में घोटालो के कारण हर नागरिक के ऊपर कर्जे का बोझा बढ़ता ही जा रहा है, वहीं एक अलग उदाहरण भी देखने को मिलता है। Singapore की सरकार ने बड़ा फैसला लेते हुए हर नागरिक के खाते में पंद्रह हजार रुपए देने का ऐलान किया है। Singapore के वित्त मंत्री हेंग सुई कीट ने दो हज़ार सत्रह के बजट में करीब दस मिलियन Singapore डॉलर के सरप्लस होने की जानकारी दी थी। उनके मुताबिक सरप्लस को ध्यान में रखकर इक्कीस साल और उससे ज्यादा उम्र के सभी नागरिकों को तीन सौ Singapore डॉलर यानी करीब पंद्रह हजार रुपए का एस जी बोनस दिया जाएगा, जो सीधे नागरिकों के अकाउंट में जमा होगा। वित्त मंत्री ने संसद में अपने बजट भाषण में ये ऐलान किया। वित्त मंत्री ने बोनस को हांगबाओ बताया है। हांगबाओ एक ऐसा गिफ्ट है जो Singapore में खास मौकों पर दिया जाता है। Singapore के एक चैनल के मुताबिक वित्त मंत्री ने बताया कि सरकार का ये फैसला इस बात को दर्शाता है कि सरकार Singapore के विकास से होने वाले लाभ को जनता के साथ शेयर करने के लिए प्रतिबद्ध है। एस जी बोनस की लागत सरकार के लिए सात सौ मिलियन Singapore डॉलर होगी। साल दो हज़ार अठारह के अंत तक करीब सत्ताईस लाख लोगों को ये बोनस दिया जाएगा।
देश और विदेश की हर तरह की न्यूज को हिंदी में सबसे पहले देखने के लिए हमारे चैनल Lokmat News Hindi को सब्सक्राइब करना ना भूलें।